दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि YouTube पर sub for sub करने से क्या होता है, क्योंकि आप लोग भी अपने चैनल पर sub for sub करके अपना सब्सक्राइबर को इंक्रीज करते होंगे, लेकिन आपके मन में बहुत सारे डाउट होगा कि क्या मेरा चैनल मोनेटाइज होगा या फिर नहीं होगा, sub for sub करने से क्या हमारा चैनल यूट्यूब रिजेक्ट कर देगा या फिर हमारे वीडियोस पर व्यूज नहीं आएगा, चैनल डेड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपके मन में बहुत सारे कंफ्यूजन है। और यहाँ पर देखिए, आप नहीं, YouTube पर जितने सारे नए यूट्यूबर होता है सब कोई कभी ना कभी अपने YouTube channel पर sub for sub कर ही लेता है। कोई पचास सब्सक्राइबर, कोई सौ सब्सक्राइबर, कोई पाँच सौ, कोई हज़ार Subscriber sub for sub करके इंक्रीज कर लेता है। लेकिन बाद में उसको बहुत ज़्यादा डाउट होता है कि हो सकता है कि मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं होगा आगे चलकर। तो अगर आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहा है कि क्या sub for sub करने से हमारा चैनल डेड हो जाएगा, sub for sub करने से हमारे वीडियोस पर कभी व्यूज नहीं आएगा, चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, तो इस प्रकार से अगर बहुत सारे कंफ्यूजन अगर आपके मन में घूम रहा है तो आज की इस वीडियोस में उसको क्लियर करने वाला हूं। और जो आपको बड़े बड़े क्रिएटर आपको बताकर रखा है ना कि अपने चैनल पर sub for sub मत करना, आपका चैनल बर्बाद हो जाएगा, आपका चैनल डेड हो जाएगा, तो उस भ्रम को क्लियर करने वाला हूं। आज के बाद दोबारा आपको sub for sub से रिलेटेड कोई वीडियो देखने का जरूरत नहीं होगा। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे winner देखो, इस भाई का चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ एंड अपने कम्युनिटी पोस्ट में एंड अपना Teligram चैनल पर। तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड सपोर्ट करो। बाकी नेक्स्ट टाइम अगर आप अपने चैनल का प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको करना क्या, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में आपको कुछ भी प्यारा सा कमेंट कर देना है। नेक्स्ट टाइम अगर आप winner आते हैं तो आपका चैनल में एक साथ तीनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब दोस्तों हम बात करते हैं sub for sub करने से होता क्या है। तो आपके मन में देखिए यहाँ पर दो तीन सवाल आता है। तो पहला जो डाउट आता है कि हमारा चैनल यूट्यूब मोनेटाइज करेगा या फिर नहीं करेगा, ठीक है। और दूसरा जो क्वेश्चन आता है कि हो सकता है हमारे वीडियोस पर कभी व्यूज ही नहीं आएगा, हमारा चैनल डेड हो जाएगा। तो सारे सवालों का आपको जवाब मिलने वाला है। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको ये चीज़ तो बताऊं कि sub for sub करने से क्या नुकसान होता है या फिर क्या आपको बेनिफिट होता है, ये तो बताऊंगा। लेकिन पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, जो आपके मन में घूम रहा है कि sub for sub करेंगे हमारे वीडियोस पर व्यूज नहीं आएगा, तो आप लोग पहले एक बात बताओ, मेरे चैनल पर भी सब्सक्राइबर कितना है? एक मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, लगभग बारह लाख सब्सक्राइबर है। लेकिन हमारे वीडियोस को अगर आप निकाल कर देखेंगे ना तो उस पर व्यूज कितना आता है, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, इससे ज़्यादा व्यूज नहीं आता है। और यहाँ तक कि मेरा चैनल छोड़ दो, आप मनोज भाई का ही चैनल ले दो, मनोज भाई के चैनल पर सब्सक्राइबर कितना है, छः मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, लेकिन व्यूज कितना आता है, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख। तो इस प्रकार से व्यूज आता है। यानी कि एक बात बताओ, मेरे चैनल पर अभी बारह लाख सब्सक्राइबर है तो उनमें से सिर्फ दस से पंद्रह हज़ार व्यूज आता है, तो बाकी ग्यारह लाख पचासी हज़ार लोग कहाँ गए? क्या वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है? क्या वो मेरे वीडियोस को नहीं देखता था? तो फिर आखिर उतना व्यूज क्यों नहीं आ रहा है? बारह लाख सब्सक्राइबर है, बारह लाख व्यूज आना चाहिए ना भाई, आखिर क्यों नहीं आ रहा है? सिर्फ दस से पंद्रह हज़ार व्यूज क्यों आ रहा है? तो जो आपके मन में एक डाउट होता है ना कि हमारे चैनल पर सब्सक्राइबर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा व्यूज आएगा, एक हज़ार सब्सक्राइबर होगा तो एक हज़ार व्यूज आएगा, ये बहुत बड़ा आपका भ्रम है दोस्तों। किसी के चैनल पर आप जाकर देख लेना, उसका जो सब्सक्राइबर बेस होता है तो उनमें से सिर्फ दस परसेंट, पाँच परसेंट, दो परसेंट ही व्यूज आता है।
तो अगर आप भी मान लीजिए सब फॉर सब करके एक हज़ार Subscriber कंप्लीट किए हो, तो क्या आपको लगता है कि एक हज़ार मेरा पूरा व्यू जाएगा सारे वीडियोस पर? अगर आप एक हज़ार Subscriber बढ़ा लिए हो तो क्या पूरा व्यू जाएगा? तो जो आपको बड़े बड़े क्रिएटर आपको ये बोलता है ना कि सब फॉर सब करने से व्यूज नहीं आएगा आपका, कभी वीडियो आपका वायरल नहीं होगा, तो एक बात आप समझ लो, जितना जो क्रिएटर आपको बोल रहा है ना, तो उसी को पहले पूछो, उसके कमेंट सेक्शन में पहले आप बात करो कि भाई आपके चैनल पर तो दो मिलियन Subscriber है, व्यूज कितना आ रहा है आपका? सिर्फ दस से पंद्रह हज़ार, तो आखिर उतना लोग कहाँ गए? तो पहले उस क्रिएटर से सवाल करो कि आपके चैनल पर जितना Subscriber है क्या उतना व्यूज आ रहा है आपका? तो अगर हम सब फॉर सब कर रहे हैं तो अगर हमारा अगर एक हज़ार Subscriber हो गया, क्या एक हज़ार व्यूज आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। अगर आप किसी तरह से अगर एक हज़ार Subscriber करते हो ना, तो सिर्फ आपका पचास से सौ व्यूज आने वाला है, उससे ज़्यादा व्यूज नहीं आएगा। जैसे कि मैं आपको बताया कि सभी चैनल का सिर्फ टेन परसेंट से नीचे व्यूज आता है, पाँच परसेंट, छः परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट, इससे ज़्यादा व्यूज नहीं आता है। तो किसी के चैनल पर मिलियन ऑफ Subscriber है लेकिन व्यूज ज़्यादा नहीं आता है। तो Subscriber और व्यूज का कोई यहाँ पर रिलेशन नहीं है, यानी कि कितना भी Subscriber आपके चैनल पर, अगर आपको वीडियो बनाने का ढंग नहीं है तो आपका व्यूज नहीं आने वाला है। तो इसलिए जो आपके मन में घूम रहा था हमारे चैनल पर Subscriber ज़्यादा हो गया लेकिन व्यूज नहीं आ रहा है, तो कभी व्यूज नहीं आएगा, सिर्फ उसमें से पाँच परसेंट दस परसेंट ही आपका व्यूज आएगा। अब दोस्तों जो आपके मन में डाउट है कि क्या हम सब फॉर सब करेंगे तो हमारा चैनल मोनेटाइज होगा या फिर नहीं होगा, तो पहले आप लोग एक चीज़ बताओ, अभी यूट्यूब पर बहुत सारे पॉपुलर क्रिएटर है जिसका Subscriber मिलियन में लाखों में Subscriber है, लेकिन अगर मैं आपको बोल दूं आज जिसके चैनल पर दस मिलियन से ज़्यादा Subscriber है वो भी अपने चैनल पर सब फॉर सब किया है, तो क्या आपको भरोसा हो रहा है? अब मेरे चैनल पर भी बारह लाख Subscriber है ना, लेकिन स्टार्टिंग में मैंने भी सब फॉर सब किया था, अपना एक हज़ार Subscriber बढ़ाने के लिए मैंने भी सब फॉर सब किया था। और जो आपको बड़े बड़े यूट्यूबर डराता है ना कि सब फॉर सब मत करना, चैनल डेड हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। जो होता क्या है कि आप एक हज़ार Subscriber किसी तरह से बढ़ा रहे हो ना, तो उनमें से सिर्फ व्यूज कितना आता है, पचास से सौ, तो वही तो आएगा भाई, क्या आपका एक हज़ार व्यूज आएगा? तो ये तो जो अच्छा क्रिएटर होता है, जो अब खुद से कंप्लीट करता है अपना एक हज़ार Subscriber, उसके चैनल पर भी नहीं आता है। इसी प्रकार से अगर मनोज भाई के चैनल पर छह मिलियन Subscriber, छह मिलियन व्यूज कहाँ से आता है भाई, कहाँ व्यूज आता है? तो आपके चैनल पर कहाँ से आएगा? तो जो आप लोगों को लग रहा है कि सब फॉर सब करेंगे तो हमारा चैनल डेड हो जाएगा, चैनल डेड कुछ नहीं होता, उतने ही व्यूज आएगा आपका, ठीक है। अब जो आपका डाउट है कि मोनेटाइज होगा फिर नहीं होगा, तो आप लोग एक चीज़ सुन लो, आप सब फॉर सब करो या फिर कुछ भी करो, चैनल मोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत नहीं होता है। अब हम लोग सब फॉर सब क्यों करते हैं, तो यहाँ पर देखिए सब फॉर सब कौन क्रिएटर करता है, जो नया नया चैनल बनाता है तो वही लोग सब फॉर सब करता है। मेरे चैनल पर मान लीजिए एक हज़ार से ज़्यादा Subscriber हो गया, तो फिर मैं मेहनत क्यों करूंगा, क्यों मैं सब फॉर सब करने के पीछे पागल रहूंगा? तो सब फॉर सब कौन करता है, जिसके चैनल पर सौ, दो सौ, पाँच सौ Subscriber है, तो उसको इच्छा होता है कि हो सकता है मैं अपने चैनल पर एक हज़ार Subscriber कंप्लीट कर लूंगा तो मेरा व्यू ज़्यादा आना स्टार्ट हो जाएगा, या फिर एक हज़ार Subscriber जो यूट्यूब का क्राइटेरिया है उसको कंप्लीट कर लूंगा तो हमारा चैनल जल्दी मोनेटाइज हो जाएगा। तो एक नया यूट्यूबर का जो माइंड होता है ना, उसका माइंड वीडियो बनाने में कम, Subscriber बढ़ाने में ज़्यादा घूमता है। तो इसलिए मैं अपने कई सारे वीडियोस में बोलता हूँ कि किसी भी तरह से, चाहे सब फॉर सब करो या फिर कुछ भी करो, अपना एक हज़ार Subscriber कंप्लीट कर लो, ताकि वो जो आपके मन में घूम रहा है ना कि एक हज़ार Subscriber कैसे कंप्लीट करूंगा, ये पहाड़ कैसे मैं पार करूंगा, तो वो पहाड़ आपका पार हो जाएगा।
जब एक हज़ार Subscriber किसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे ना, तो वो आपका Subscriber जब बेस कंप्लीट हो जाएगा ना, तो फिर आपका माइंड कभी Subscriber बढ़ाने के पीछे नहीं जाएगा। फिर जाके आप किस पर मेहनत करोगे, अपने वीडियोस बनाने में। और कहीं ना कहीं एक नए यूट्यूबर का जब पहले जब उसका Subscriber नहीं होता है तो उसको लगता है कि मैं अपने चैनल पर काम क्यों कर रहा हूँ, एक साल हो गया, दो साल हो गया, फिर भी मेरा चैनल ग्रो नहीं हो रहा, क्यों काम करूंगा। लेकिन जब आप अपने चैनल पर एक हज़ार Subscriber किसी तरह से कंप्लीट कर लेते हो ना, भले सब फॉर सब किया फिर कुछ भी किए हो, तो आपको हिम्मत मिलता है कि मैंने अपने चैनल पर मेहनत किया हूँ और एक हज़ार Subscriber कंप्लीट किया हूँ, इस चैनल को मैं छोड़ नहीं सकता हूँ, इस चैनल को मैं ग्रो करके दिखाऊंगा। तो कहीं ना कहीं आपको मोटिवेशन मिलता है। और नए यूट्यूबर का क्या है, Subscriber बढ़ाना क्या है, Subscriber बढ़ाकर थोड़ा सा मोटिवेटेड होता है कि आज मेरे चैनल पर सौ Subscriber हो गया है, दो सौ हो गया, हज़ार Subscriber हो गया है। तो सब फॉर सब करने से होता कुछ नहीं है। जो आपको बड़े यूट्यूबर जो गुमराह करके रखा है ना, डरा कर रखा है कि चैनल डेड हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। तो सब फॉर सब करने से यही होता है कि जो Subscriber आप बढ़ाए हो ना, वो अलग अलग कैटेगरी का Subscriber होता है, वो आपके वीडियोस को वॉच नहीं करेगा। तो ऐसे भी तो आपके चैनल पर जीरो Subscriber है, सौ Subscriber है, अभी कौन वॉच कर रहा है। अगर हजार नंबर अगर आपके चैनल पर दिखेगा सब फॉर सब करने से, और अगर आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आ रहा है, कम से कम आपको मोटिवेशन तो मिल रहा है कि मैंने Subscriber तो बढ़ाया अपना, एक हज़ार Subscriber तो मेरा हो गया, यूट्यूब का एक क्राइटेरिया तो मैंने कंप्लीट कर लिया। तो इसलिए बताता हूँ कि आप सब फॉर सब करो या फिर कुछ भी करो, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा। बस आपके वीडियोस में जो वो Subscriber है वो आपके वीडियोस को सब कोई वॉच नहीं करेगा, उनमें से कुछ परसेंटेज लोग वॉच करेगा, क्योंकि कुछ परसेंटेज लोग आपके कैटेगरी का होगा वो आपके वीडियोस को देखेगा, लेकिन कोई अलग अलग कैटेगरी होगा वो आपके वीडियोस को नहीं देखेगा। लेकिन इनसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जब आपका दोबारा कोई एक वीडियो वायरल होगा तो उनसे आपको जब जेन्युइन Subscriber मिलेगा ना, तो फिर आपका व्यू धीरे धीरे आना स्टार्ट हो जाएगा। और जो आपको आज बड़े बड़े क्रिएटर दिख रहा है ना, यूट्यूबर, टेक्निकल गुरुजी, मनोज देव, जितने सारे बड़े यूट्यूबर दिख रहा है, मैं भी पर्सनली सब कोई अपने चैनल पर सब फॉर सब किया स्टार्टिंग में, क्योंकि कोई भी यूट्यूबर बड़ा होके नहीं आया है, यूट्यूब पर ही बड़ा हुआ है। उसको नहीं पता था पहले से कि मेरा चैनल कभी ग्रो हो जाएगा, एक मिलियन Subscriber हो जाएगा, चार मिलियन Subscriber हो जाएगा। खुद मुझे भी नहीं पता था कि मेरे चैनल पर एक मिलियन से ज़्यादा Subscriber होगा। तो सब कोई यही सोचकर आता है कि किसी तरह से मैं यूट्यूब से पैसे कमाऊंगा। तो स्टार्टिंग में सब कोई सब फॉर सब करता है, लेकिन बाद में जाकर एक बड़ा यूट्यूबर जब बन जाता है तो वो बोलता है दूसरे को सब फॉर सब मत करना। वो खुद किया है भाई, लेकिन आपको रोक रहा है। तो आप सब फॉर सब करते हो, इनसे कोई दिक्कत नहीं होता, आप चाहो कर सकते हो। बस उसमें होता है क्या है, कुछ Subscriber आपका ड्रॉप होगा, क्योंकि यूट्यूब बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो चुका है। अगर आप सौ Subscriber बढ़ा रहे हो, उसमें से क्या होगा, आपका बीस Subscriber, दस Subscriber कुछ ना कुछ यूट्यूब ड्रॉप कर देता है, उसको पता चल जाता है। लेकिन बाकी इससे कोई प्रॉब्लम वाला बात है, कोई दिक्कत नहीं होता, ना आपका चैनल मोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत होगा, ना आपका चैनल डेड होने वाला है। अगर आपको अपने चैनल को ग्रो करना है तो आप बाद में जब आपका कोई वीडियो वायरल होगा तो उनसे आपको रियल एक्टिव Subscriber मिलेगा, फिर वो लोग आपके वीडियोस को वॉच करेगा। बस यही होता है, सब फॉर सब करने से आपको हर एक प्रकार का Subscriber मिलता है, लेकिन सब कोई आपको वीडियोस को वॉच नहीं करता है। बाकी जो आपके मन में डाउट था ना, सब फॉर सब करने से हमारा चैनल डेड होगा, व्यूज नहीं आएगा, मोनेटाइज नहीं होगा, सब कुछ होगा, सब यूट्यूबर किया है। एक बात आप सुन लो, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना।